हेलो यो स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel school tuition Guruji में। आज हम बात करेंगे Worksheet 68 के बारे में, जो कि एक कॉमन Worksheet है Class 6 टू 8 के बच्चों के लिए। ये 22 सितंबर के लिए जारी की गई है। यहाँ बच्चे अपना नाम लिखेंगे या अपने कक्षा के अध्यापक का नाम लिखेंगे। जब हम इसे गौर से देखेंगे Worksheet को तो हम पाएंगे कि ये आपके सामाजिक विज्ञान या एसएसटी सब्जेक्ट से रिलेटेड एक Worksheet है। तो आइए देखते हैं Worksheet क्या कह रही है। Worksheet कह रही है, हमारे देश में प्रधानमंत्री सबसे महत्वपूर्ण राजनीतिक संस्था है। प्रधानमंत्री का चुनाव प्रत्यक्ष नहीं होता। लोकसभा में बहुमत दल या गठबंधन के नेता को राष्ट्रपति प्रधानमंत्री नियुक्त करता है। यद्यपि प्रधानमंत्री संसद के किसी भी सदन का सदस्य हो सकता है। तो यानी कि आज की Worksheet में हम पढ़ेंगे किस बारे में? प्रधानमंत्री के बारे में। इससे पहले आपकी एक Worksheet आई थी, आपने ध्यान दिया हो या याद हो आपको, तो उसमें आपने किसके बारे में पढ़ा था? भारत के अलग अलग राष्ट्रपति के बारे में और उनके नामों के बारे में कि अब तक कौन कौन से राष्ट्रपति हमारे बन चुके हैं, है ना बच्चों। सेम लगभग वैसी ये Worksheet है। तो अब इसमें क्या कह रहा है कि प्रधानमंत्री जो होता है हमारे देश का, वो एक राजनीतिक संस्था का सबसे महत्वपूर्ण अंग है और इनका चुनाव प्रत्यक्ष नहीं होता है। प्रत्यक्ष चुनाव कैसे नहीं होता कि वोट दे करके हम हमारे जो राज्यसभा वो जो सांसद महोदय होते हैं हमारे लोकसभा के, उन्हें हम अपने मत द्वारा चुनते हैं, लेकिन प्रधानमंत्री को नहीं चुनते। प्रधानमंत्री को कौन चुनता है? बहुमत दल, यानी कि वह दल जो चुनाव में सब, सबसे ज़्यादा सीटें लेकर के आया हो वो, या गठबंधन। गठबंधन कैसा होता है? कई सारी पार्टियां एक साथ मिल करके जब बहुमत साबित करती हैं, यानी कि एक ऐसी चुनाव जीतने का घोषणा करती हैं, तब क्या होता है, उनमें से व्यक्तियों को, उनमें से एक व्यक्ति को चुना जाता है और वो व्यक्ति प्रधानमंत्री कहलाता है। और उसको प्रधानमंत्री कौन नियुक्त करता है? उसे राष्ट्रपति महोदय नियुक्त करते हैं हमारे प्रधानमंत्री को। ठीक है, एक महत्वपूर्ण चीज जो लिखी है इसने क्या लिखा, यद्यपि प्रधानमंत्री संसद के किसी भी सदन का सदस्य हो सकता है, तो प्रधानमंत्री के लिए किसी एक सदन का सदस्य होना जरूरी नहीं है, यानी कि वो चाहे लोकसभा का सदस्य हो या राज्यसभा का, दोनों में से किसी भी सभा का सदस्य हो, वह प्रधानमंत्री नियुक्त हो सकता है। ठीक है बच्चों, चलिए तो आगे देखते हैं। आगे क्या रहा है ये प्रधानमंत्री की शक्तियों के बारे में। तो क्या कहता है, प्रधानमंत्री सरकार का मुखिया होता है, यह कैबिनेट की बैठकों की अध्यक्षता करता है, यह वह विभिन्न विभागों के कार्य का समन्वय करता है, विभागों के विवाद के मामलों में उसका निर्णय अंतिम माना जाता है, सारे मंत्री उसके नेतृत्व में कार्य करते हैं। जब प्रधानमंत्री अपना पद छोड़ता है तो पूरा मंत्रिमंडल इस्तीफा दे देता है। भारत में कैबिनेट सबसे अधिक शक्तिशाली संस्था है, तो कैबिनेट के भीतर सबसे प्रभावशाली व्यक्ति प्रधानमंत्री होता है।
तो अच्छा, अब क्या कह रहा है कि प्रधानमंत्री कौन है? प्रधानमंत्री सरकार का मुखिया है, ठीक है। इसके बाद ये क्या करता है, ये अपने साथ काम करने के लिए प्रधानमंत्री जो भी होंगे वो अपने साथ काम करने के लिए कुछ मंत्रियों को चुनते हैं, है ना। मंत्री अलग-अलग विभाग के हो सकते हैं, जैसे कि शिक्षा विभाग, न्याय विभाग, जल विभाग या आपका सड़क एवं परिवहन विभाग, इस तरह के कई विभागों में अलग-अलग मंत्री होते हैं, ठीक है। तो इन सब विभागों के मंत्रियों के साथ एकजुटता दिखाने के लिए और एक साथ कार्य करने के लिए क्या होता है, कैबिनेट, इनसे जो बनता है वो बनता है कैबिनेट, और कैबिनेट की बैठक की अध्यक्षता करते हैं कौन? प्रधानमंत्री महोदय, ठीक है। और अगर किसी विभाग में एक दूसरे में मतभेद होता है तो उसे दूर करने के लिए, या लड़ाई झगड़ा होता है, कोई भी चीज़ होती है, तो उसे के लिए भी क्या होता है कि प्रधानमंत्री का निर्णय अंतिम मानते हुए सभी को वो मान्य होता है। और ये क्या करते हैं प्रधानमंत्री, सारे मंत्रियों का नेतृत्व भी करते हैं, ठीक है। दूसरी एक महत्वपूर्ण बात क्या है कि अगर प्रधानमंत्री अपना इस्तीफा दे देते हैं, कभी कभी उन्हें इस्तीफा देना पड़ जाए, कैसी कंडीशन में, किसी भी कंडीशन में, या सरकार गिर जाए, है ना, इस कंडीशन में इस्तीफा देना पड़ जाए मान लो, तो पूरा का पूरा मंत्रिमंडल, यानी कि जो जो उन्होंने मंत्री बनाए थे वो सभी के सभी इस्तीफा देंगे, ठीक है। लेकिन भारत में सबसे कैबिनेट, भारत में जो कैबिनेट होता है, यानी मंत्रियों की जो एक साथ एक समन्वय बैठक होती है, या जिसे कैबिनेट कहते हैं, या लोगों का एक समूह होता है जिसे कैबिनेट कहते हैं हम, वो सबसे शक्तिशाली संस्था होता है। और इनका मुखिया होने के नाते, यानी प्रधानमंत्री इनका मुखिया जो होता है, मेन मुखिया जो होता है, इनका सबसे प्रभावशाली व्यक्ति होता है, इसमें सबसे, सबसे प्रभावशाली व्यक्ति होता है, ठीक है बच्चों। चलो तो अब जरा भारत के विभिन्न प्रधानमंत्रियों के बारे में देखते हैं। भारत के प्रधानमंत्री कौन है? सबसे पहले प्रधानमंत्री हमारे पंडित जवाहरलाल नेहरू जी, जो कि 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस से 27 मई 1964 तक ये प्रधानमंत्री रहे हमारे। फिर दूसरे कौन है हमारे? श्री गुलजारी लाल नंदा जी, जो कि कार्यवाहक प्रधानमंत्री कुछ समय के लिए रहे हैं। ये कब थे रहे? 27 मई 1964 से 9 जून 1964 तक, ये कुछ टाइम के लिए, क्योंकि ये कार्यवाहक बने थे, है ना। फिर श्री लाल बहादुर शास्त्री जी, लाल बहादुर शास्त्री जी कब से कब तक रहे? 9 जून 1964 से लेकर के 11 जनवरी उन्नीस सौ सड़सठ तक। फिर एक बार फिर श्री गुलजारीलाल नंदा जी कार्यवाहक प्रधानमंत्री बने, है ना। फिर आ, कौन प्रधानमंत्री बनी? श्रीमती इंदिरा गांधी जी। अच्छा, एक चीज समझ लीजिए, श्रीमती इंदिरा गांधी जी हमारे यहाँ जो प्रधानमंत्री हैं वो सबसे पहले प्रधानमंत्री और एकमात्र प्रधानमंत्री हैं जो कि महिला प्रधानमंत्री हैं, ठीक है बच्चों। तो इसे ध्यान से देखिएगा और याद रखिएगा।
अब इसी तरह आप सारे नामों को पढ़ेंगे तो पाएंगे कि अलग-अलग समय पर अलग-अलग हमारे प्रधानमंत्री हैं। हमारे अब के प्रधानमंत्री जो हैं वो हैं श्री नरेंद्र मोदी जी, जो कि 26 मई 2014 से अब तक प्रधानमंत्री हैं। और हमारे इससे पूर्व के प्रधानमंत्री थे श्री मनमोहन सिंह जी, जो कि 22 मई 2004 से लेकर के 26 मई 2014 तक प्रधानमंत्री रहे। अच्छा, ये जो प्रधानमंत्री जी हैं हमारे श्री मनमोहन सिंह जी, जो पूर्व प्रधानमंत्री हैं, इनकी एक खास बात है। इनकी खास बात यह है कि ये लोकसभा के सदस्य रहते हुए प्रधानमंत्री बने थे। यानी कि ज़रूरी नहीं है कि कोई व्यक्ति सॉरी लोकसभा का नहीं राज्यसभा का सदस्य हो रहते हैं प्रधानमंत्री बने थे। तो ये ज़रूरी नहीं है कि कोई व्यक्ति केवल लोकसभा का सदस्य तभी वो प्रधानमंत्री बन सकता है। श्री मनमोहन सिंह जी राज्यसभा का सदस्य रहते हुए प्रधानमंत्री बने थे। तो ऊपर जो हमने देखा था क्या कि प्रधानमंत्री कोई भी सद-, किसी भी सदन का सदस्य हो सकता है, तो ये बात ही सही बैठती है। ठीक है बच्चों, चलो तो अब जरा क्वेश्चंस देख लेते हैं इसके। अब है पहला क्वेश्चन, मैं स्वतंत्र भारत की एकमात्र महिला प्रधानमंत्री थी, मेरा नाम लिखिए। तो स्वतंत्र भारत की एकमात्र महिला प्रधानमंत्री श्रीमती इंदिरा गांधी जी हैं। ठीक है बच्चों, फिर है क्वेश्चन नंबर दो, मैं राज्यसभा का सदस्य रहते हुए दस वर्षों तक भारत का प्रधानमंत्री रहा, परिवारजनों की सहायता से मेरा नाम पता कीजिए। अच्छा, वैसे तो आपको ये परिवारजनों की सहायता से करना है, लेकिन मैं आपको नाम बता देता हूँ, श्री मनमोहन सिंह जी। अभी आपको बताया था कि राज्यसभा के प्रधानमंत्री, राज्यसभा के सदस्य रहते हुए वे प्रधानमंत्री थे। उसमें जो गलती हुई थी मैंने सुधार दी है, आपको ध्यान रखना इस बात को। लोकसभा के नहीं राज्यसभा के सदस्य थे। चलिए तो अगला देखते हैं। अगला प्रश्न है, कल्पना कीजिए कि आप वर्तमान में भारत के प्रधानमंत्री हैं, भारत कोरोना जैसी महामारी की सामना कर रहा है, आप इसे दूर करने के लिए क्या कदम उठाते हैं? तो ये आपको खुद करना है। वैसे मैं बता दूं आप क्या कर सकते हैं, जैसे कि ये हमारे प्रधानमंत्री ने किया कि व्यक्तियों को क्या कर सकते हैं, राशन, राशन बंटवा सकते हैं। राशन किसको, या मुफ्त बंटवा सकते हैं जो कि एक स्थान से दूसरे स्थान रह रहे हैं। दूसरा, खाना, बना हुआ खाना बंटवा सकते हैं, जैसे कि दिल्ली में बटा था। ठीक है। तीसरा क्या कर सकते हैं, कुछ आर्थिक सहायता कर सकते हैं, यानी कुछ पैसे दे करके उनकी आर्थिक सहायता कर सकते हैं। इस तरह की चीज़ें कर सकते हैं। और क्या चीज़ें कर सकते हैं, आप अपने बड़ों से ले बैठ, बड़ों के साथ बैठ करके इस बात को सोच के जब लिखिएगा बच्चों। चलिए तो आगे है आगे है ये प्रश्न नंबर चार, अपने प्रिय प्रधानमंत्री के संदर्भ में अपने परिवारजनों से कुछ अन्य जानकारी एकत्रित कीजिए एवं उस पर लेख लिखिए। तो बच्चों ये क्वेश्चन आपको टोटली खुद करना है। ये वाला आपको करना क्या है कि इन सब नामों को पढ़ करके और जिस भी प्रधानमंत्री का आपको नाम समझ में आए वह प्लस आपके जो बड़े हैं उनसे आपको ये पता चले कि ये प्रधानमंत्री सबसे अच्छे थे या वो प्रधानमंत्री सबसे अच्छे थे, उनके बारे में आप जानकारी इकट्ठा कीजिए। ठीक है, उन जानकारी को एकत्र करके एक छोटा सा लेख लिखिए, एक कम से कम आधे पन्ने का या एक पन्ने का, ताकि समझ में आ सके कि आपको वो उन पर वो प्रधानमंत्री क्यों प्रिय थे और उनके बारे में जानकारी क्या क्या अच्छे हैं। ठीक है बच्चों, तो ये Worksheet आपकी हो गई कंप्लीट बेटा। आशा करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। Thank you.